दोस्तों, यह है Lucknow की फेमस इदरीस की Mutton Biryani, जो कि काफ़ी फेमस है और बहुत ही मज़ेदार होती है। मेरे पास काफ़ी टाइम से रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप इसकी रेसिपी अपलोड कीजिए, तो मैंने इसको ट्राई तो किया नहीं था, तो मैं इसको बिना ट्राई किए आपको कैसे इसकी रेसिपी दे सकता था। तो चलिए मेरे साथ ट्राई करते हैं idrees ki Biryani. दोस्तों, शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं। तो लीजिए दोस्तों, पहुंच गए इदरीस के यहाँ और यहाँ पर बहुत बेहतरीन Biryani की खुशबू आ रही है। तो यहाँ पर ट्राई करेंगे हम Biryani. और यहाँ पर जितना भी Biryani या कोरमा बनता है वो सब कोयलों के ऊपर बनता है और बहुत ही बेहतरीन यहाँ से खुशबू आ रही है, यखनी तैयार हो रही है। और ये झोल बना हुआ है Biryani के लिए, और जिसके अंदर कुछ मसाले हैं, दही और दूध I think, और ये कोरमा भी है, लेकिन मुझे कोरमे में इंटरेस्ट नहीं है। यहाँ मैं स्पेशली Biryani ट्राई करने के लिए आया हूँ। तो छोटी सी जगह है लेकिन बहुत ज़्यादा रश होता है। हालांकि मैं थोड़ा सा लंच से पहले के टाइम पर आया हूँ तो इसलिए ज़्यादा भीड़ नहीं है यहाँ पर। तो ये मैंने एक प्लेट ली है Biryani की और मैं इसको ट्राई करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, बहुत ही शानदार Biryani है, लेकिन अगर आप ये सोच रहे हैं कि बहुत ज़्यादा चटपटी होगी जैसे दिल्ली की या हैदराबाद की होती है, तो ये ऐसी बिल्कुल नहीं है। बहुत ही बेहतरीन इसमें से खुशबू आ रही है, थोड़ी सी अलग खुशबू है। उस खुशबू को तलाश करेंगे यहीं के स्पाइस मार्केट के अंदर। तो हमने इसको ट्राई कर लिया है और अपने जो इसकी यहाँ का जो अरोमा है उसको अपने दिमाग में और नाक में बसा लिया है। तो ये जो मेन खुशबू है वो इस झोल में से आ रही है, बहुत ही बेहतरीन खुशबू आ रही है। तो इसी खुशबू को हमें तलाश करना है यहीं के लोकल स्पाइस मार्केट के अंदर। तो बने रहिए मेरे साथ। तो चलते हैं यहाँ से पहले स्पाइस मार्केट। दोस्तों, मैं चार पाँच दिन के लिए Lucknow आया था और इनवाइटेड था सीक्रेट ऑफ इंडिया की तरफ से। तो यहाँ पर उनके कुछ प्रोग्राम थे हयात होटल में, ताज होटल में, जिसमें हमने बहुत कुछ बेहतरीन रेसिपीज़ ट्राई की और वहाँ के एग्जीक्यूटिव शेफ़ और हेड शेफ़ से मुलाकात की और उनसे बहुत कुछ सीखा। वो मैं आपको आने वाली किसी वीडियो में दिखाऊंगा कंप्लीट, और उसमें आपको जो रेसिपीज़ चाहिए होंगी मैं उनके वहाँ के खाने भी दिखाऊंगा। तो वो आप अगर मुझसे कहेंगे तो मैं आपको उनकी भी रेसिपी दूंगा। और बहुत ही शानदार वहाँ पर मुझे मजलिसी कबाब लगे, अवधी कौरमा लगा और भी बहुत सी चीज़ें थी, मैं आपको सब दिखाऊंगा। तो मैं ये आया हूँ एक जड़ी बूटी की दुकान पर। इनसे मैंने एक रिक्वेस्ट करी कि मुझे आप अपनी सारी जड़ी बूटियाँ जो यहाँ पर खानों में इस्तेमाल होती हैं वो दिखा दी। तो मैंने उनको स्मेल किया और उसमें से मैंने कुछ जड़ी बूटियाँ ख़रीदी, जिसमें ख़ास तौर से एक मैंने संडल पाउडर लिया जो कि एडिबल दिल्ली में नहीं मिलता, खाने के लायक नहीं होता है। और भी बहुत कुछ लिया है। तो चले बनाएंगे अब हम idrees ki Biryani. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome again Khan's Kitchen में आपका स्वागत है। मेरा नाम है वजीउर रहमान ख़ान और आज हम बनाएंगे इदरीस की मज़ेदार सी Biryani. तो सबसे पहले ऑयल में दो मीडियम साइज़ की प्याज ले लें और गोश्त कुछ इस तरह का ले लें, बड़े साइज़ का बकरा ढूंढें और उसमें बोंग का गोश्त तलाश करें कि बोंग का गोश्त मिल जाए आपको, चाहे वो आपको दो दुकानों से लेना पड़े क्योंकि अक्सर एक ही दुकान से आपको ज़्यादा बोंग का गोश्त नहीं मिलेगा। तो ये हमने लिया है तकरीबन डेढ़ किलो बोंग का गोश्त। तो बोंग का गोश्त इसलिए लिया जाता है क्योंकि इसके अंदर जिलेटिन ज़्यादा होता है और ये जो आप इसमें देख रहे हैं ये वाइट वाइट ये सब जिलेटिन है और अक्सर आपने आइसक्रीम में किसी अच्छी ब्रांड में इस्तेमाल किया हुआ खाया होगा। ये एक इस तरीके का स्टिकी सब्सटेंस होता है जो चिपचिपा टाइप का होता है और बहुत ही ज़्यादा लजीज होता है ये। तो ये हमारी प्याज हो गई है ब्राउन। प्याज का हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। प्याज का इस्तेमाल आप किसी कौरमे वगैरह के अंदर कर सकते हैं, लेकिन हमें प्याज से इन्फ्यूज़ हुआ हुआ ऑयल इस्तेमाल करना है जिससे बहुत ही अच्छी इसके अंदर खुशबू आएगी। तो वहाँ पर भी जो प्याज का इस्तेमाल है वो कौरमे में हो जाता है और लेकिन जो ऑयल है वो Biryani में डाल लेते हैं। तो ये हमने ऑयल लिया है, उसके अंदर उसी ऑयल के अंदर हमने ये mutton डाल दिया था। उसके बाद इसके अंदर दो टेबल स्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट। अभी हम इसके अंदर पानी वगैरह ऐड नहीं करेंगे क्योंकि ये गोश्त ही अपना पानी रिलीज़ करेगा। और इसमें डालेंगे हरी इलायची और लौंग। तो तकरीबन छः सात हरी इलायची और छः सात लौंग लेने। याद रखें ये डेढ़ के जी mutton है और इसके अंदर डेढ़ के जी ही हम rice इस्तेमाल करेंगे। हालांकि एक के जी करना चाहिए। और इसमें हस्ब ज़ायक़ा आप लाल मिर्च डाल लें। ज़्यादा स्पाइसी नहीं होती है idrees ki Biryani, जैसा कि मैंने आपको बताया है। तो मैंने इसके अंदर तकरीबन एक चम्मच से थोड़ा ज़्यादा मैंने इसमें लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। परफेक्ट रेसिपी के लिए आप वीडियो को ज़रा भी स्किप ना करें। नमक जायके के मुताबिक इसमें ऐड कीजिए और इस बात का ख्याल रखें कि इसको आपको बहुत ही स्लो हीट पर कुक करना है, क्योंकि इसके अंदर जो जेलेटिन है वो जो इसकी जो उसको गद्दी कहते हैं वो तभी सॉफ्ट बनेगी जब आप इसको थोड़ा सा टाइम देंगे। और पानी इसमें जो है हमें बहुत कम रखना है क्योंकि हमें इसके अंदर दूध ऐड करके इसका झोल तैयार करना है। अगर आपने इसको ज़्यादा पानी रख दिया तो हम उस पूरे झोल को कंज्यूम नहीं कर पाएंगे Biryani के लिए। तो हमें इस बात का ख्याल रखना है कि बस इसका झोल उतना ही होना चाहिए कि वो हम जब बनाएं तो चावल में पूरा का पूरा कंज्यूम हो जाए।
और ज़रूरत पड़ने पर थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि पानी बिल्कुल ही नहीं डालना, लेकिन बस थोड़ा सा ही डालना है। जैसे मैंने अभी इसके अंदर बस हार्डली आधा गिलास पानी डाला होगा, क्योंकि गोश्त भी अपना पानी रिलीज़ करता है। तो ये एक मेन टेक्निक है इसके बेहतरीन टेस्ट के लिए, जिससे पूरा ये चिपचिपी वाली Biryani जब आप खाएंगे हाथ से तो आपकी उंगलियां आपस में चिपकेंगी। नमक मिर्च आप अब इसी पोजीशन पर चेक कर लीजिए कि आपको कितनी इसको स्पाइसी रखना है। तो मैंने इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च और ऐड की है और थोड़ा सा नमक भी ऐड किया है, क्योंकि आपको इस टाइम आप अगर आप चेक कर लेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपको इसमें कितना आपको Biryani को स्पाइसी बनाना है। तो ये बात का ख्याल रखें कि इसमें अभी 1.5 kg चावल जाने हैं, तो अभी थोड़ी सी आपको तेज़ लगेगी मिर्च, लेकिन चावल ऐड होने के बाद ये मिर्च कम हो जाएगी, माइल्ड हो जाएगी। पानी ऐड करने के बाद कवर कर देंगे और बहुत ही स्लो हीट पर इसको कुक करना है। तो ये है मसाले जो हमारे झोल में जाएंगे Biryani के। तो इसमें 1 टेबल स्पून सौंफ है, 1 टेबल स्पून ज़ीरा है, 2-3 पत्ते तेज़पात के हैं, 2 छोटी बड़ी इलायची हैं मीडियम साइज़ की, छोटे साइज़ की, अगर बड़े साइज़ की हो तो एक ही ले लें। 7-8 हरी इलायची, 7-8 लौंग, और ये है थोड़ी सी खस की जड़ जो आपको दिख रहा होगा जाल सा। और इसके अलावा इसमें है जायफल आधा से भी थोड़ा सा कम, और जावित्री, धनिया साबुत 1 टेबल स्पून, 15 से 20 काली मिर्च, 3 डंडियाँ दालचीनी की। अब इन सब का फाइन पाउडर बना लेंगे। अच्छा, पाउडर कैसे बनाएंगे? आप इसको या तो तेज़ धूप में इसको ड्राई कर लें या बहुत ही हल्की आंच पर आप इसको तवे पर भून लें। इसमें से जलने की स्मेल नहीं आनी चाहिए, वरना आपकी Biryani की खुशबू नहीं आएगी। तो इसमें इन खुशबुओं के अलावा और भी कुछ वो जाएंगे, अरोमा जाएगा, वो मैं आपको आने वाले टाइम उसमें दिखाऊंगा स्टेप बाय स्टेप। तो ये हमारा मीट रेडी हो गया है। अब इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे तकरीबन 1 घंटे के लिए, और उसके बाद इसमें से ये बोटियाँ निकाल लेंगे और इसका जो तरी है, तार है, जो ऑयल है वो अलग कर लेंगे, और जो नीचे जो बचेगा इसका पानी जो स्टॉक है उसको भी अलग कर लेंगे। अब ये जो स्टॉक बचा है ऑयल उतारने के बाद, तो बस ये समझ लें ये हार्डली 1 गिलास भी नहीं होगा। और इसमें थोड़ा सा दही डालेंगे तकरीबन आधा कप। तो ये जो झोल तैयार होगा तकरीबन 2 से 2.5 गिलास हमारा झोल तैयार होना चाहिए। तो उसी हिसाब से आप इसके अंदर दूध ऐड कर लें। देख लें कितना आपके पास पहले स्टॉक था, तो स्टॉक जितना कम हो उतना ही बढ़िया है। और उसके बाद फिर हम इसके अंदर कुछ खुशबू मिलाएंगे और इसके अंदर डालेंगे जो हमने मसाला पीसा है। और याद रखें उस मसाले को खूब फाइन करके आपको पीसना है। तो ये हमने पीस लिया था, इसका पाउडर बना लिया था।
इसमें जो खस की जो आपको जड़ दिख रही थी उसको आप जब भी इस्तेमाल करें तो पहले इसको धोकर धूप में सुखा लें, क्योंकि अक्सर उसके अंदर मट्टी लगी होती है, तो जो कि उसका पूरा आपका मेहनत ख़राब हो जाएगी, इसमें आप किरकल आएगी। तो इसके अंदर एक तो खस की खुशबू आ रही थी जो कि बिल्कुल अलग थी, और ये हमने थोड़ा सा दूध और लिया है जिसके अंदर हमने सेफ्रॉन रखा था, लेकिन वहाँ पर सेफ्रॉन की खुशबू नहीं थी दोस्तों, वो सेफ्रॉन कलर था। तो लेकिन हमने इसमें सेफ्रॉन डाला है। आप चाहें तो सेफ्रॉन कलर ले लें या सेफ्रॉन ओरिजिनल ले लें, क्योंकि उसमें सेफ्रॉन की खुशबू नहीं थी। और ये उसके बाद मिलाने के बाद ये सारे मसाले जो हैं इसको दोबारा से आप बारीक कपड़े में छान लें। तो ये देखें बिल्कुल ये उनका वाला जो कोने में आप दिख रहा था स्टॉक उनका था झोल, और ये हमारा झोल है। तो हमने ये झोल तैयार कर लिया और इसको छान लिया है बारीक कपड़े में, जो जितना भी मोटा मोटा मसाला है वो एकदम से ख़त्म हो जाए। तो ये देखें थोड़ा सा कलर हमारा अलग इसलिए लग रहा है क्योंकि हमने इसकी तरी पूरी तरह से नहीं उतारी थी, तो रेड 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 ऊपर से दिख रहा है, अंदर से सेम कलर हो गया है जैसा कि उनका झोल था। अब टाइम है राइस को बॉयल करने का। तो ये तो आपने देखा होगा कि सेम वही प्रोसीजर है जैसे हम और Biryani के लिए राइस बॉयल करते हैं, तो उसी तरह से आप इसको बॉयल कर लें। हरी इलायची और लौंग डालकर, नमक का तरीक़ा मैंने आपको बता ही रखा है किस तरह से डालना है। हल्का सा खारापन होना चाहिए जैसे समंदर का पानी होता है। और जब आप इसको टेस्ट करें तो आपको ऐसा लगे जैसे आपने शायद तीन बार नमक डाल दिया। तो ये डेढ़ किलो राइस को हमने बॉयल करना था, तो तकरीबन चार लीटर हमने पानी बॉयल किया है। अब इसके अंदर दो घंटे पहले हमने Basmati rice को भिगो कर रखा था, वो हमने इसमें ऐड कर दिए हैं। जब बॉयल हो जाए तभी आपको राइस इसमें ऐड करना है और इसको बार बार ज़्यादा चलाना नहीं है, बस एक बार हल्के से इसको लेवल में करके और इसको छोड़ दीजिए। बॉयल आने तक इसको कवर कर दीजिए और उसके बाद जब इसमें बॉयल आने लगे तो आप इसको चूल्हे को हल्की आंच करके छोड़ दीजिए मीडियम हीट पर, और चाहे तो ढकना आप इसका हटा सकते हैं। तो अब ये दूसरी खुशबू का वो आया है नंबर, तो इसके अंदर ये हम मीठा इतर ऐड करेंगे, लेकिन जो इसकी फ्लेवर है वो सैंडलवुड वाली है, तो इस बात का ख्याल रखें जब भी आप इतर लें तो आप इसमें अगर बना डालना है तो सैंडलवुड वाला मीठा इतर लेंगे। वो हमने इसके अंदर ऐड कर दिया, पाँच छः इसमें ड्रॉप ऐड कर दिए और तकरीबन एक टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे केवड़ा वाटर और एक टेबल स्पून इसमें ऐड करेंगे रोज़ वाटर। अगर आप रोज़ वाटर यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आप इसमें रोज़ पेटल यूज़ कर सकते हैं मसालों के साथ पीस कर। तो मेरे पास रोज़ पेटल नहीं थी तो इसलिए मैं रोज़ वाटर इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि इसमें रोज़ की अच्छी खुशबू आ रही थी। अब सबसे पहले हम इसके अंदर झोल डालेंगे तकरीबन आधा, और उसके बाद इसके अंदर जो हमारे चावल उबल रहे हैं तो सबसे पहले उसमें से थोड़े से तकरीबन जो कि सेवेंटी परसेंट हुए हैं वो राइस इसके अंदर ऐड कर देंगे।
और उसके बाद इसके ऊपर ये अपना जो मटन की बोटियाँ हमने अलग रखी थी, उसको हम इसके ऊपर लेयर लगा देंगे। और इसके बाद वो rice ऐड कर देंगे जो तकरीबन 80 परसेंट हो चुके हैं। चावल डालते वक्त ये ख्याल रखें कि उसके अंदर पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। और अब इसमें जो बचा हुआ हमारा झोल था, स्टॉक है, वो ऐड कर देंगे। बहुत ही शानदार खुशबू आ रही है दोस्तों, बहुत ही मज़ा आएगा आपको इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। तो जब आप बचा हुआ स्टॉक डालें तो इस तरह से डालें, घुमा के, एक ही जगह पर ना डालें, सब में बिल्कुल फैला कर डालें, जिस सारे चावल में इसका खुशबू आ जाए और सारे चावल भीग जाएं। और ये बाकी बचा हुआ जो हमारा तरी थी, जो ऑयल था, वो हम इसके ऊपर डाल देंगे। इसी तरह से डालेंगे, सारे चावलों के ऊपर आ जाए, इस तरह से घुमा घुमा कर डालें। और अब इसको दम में आने के लिए रख देंगे। तो ये पंद्रह मिनट के बाद मैंने इसको खोला है। इस बात का ख्याल रखें कि इसको बीच में एक आध बार चेक कर लें, जो, जो आपका स्टॉक है वो ऐसा ना हो ख़त्म हो जाए। तो धीमी आंच पर ही इसको दम में लगाना है। इसके बाद इसमें अब ऐड कर देंगे Biryani का कलर। बहुत कम डालना है, जैसे कि उन आपने देखा होगा उन rice में भी बहुत कम परसेंटेज थी जो कलर rice थे, बाकी सेफ्रॉन कलर में थे rice मैक्सिमम, और थोड़े बहुत वाइट कलर में थे। तो एक बार चेक कर लें कि इसके अंदर क्या पोजीशन है पानी की, थोड़ा सा बीच में होल करके तो आपको दिख जाएगा। अगर पानी है तो थोड़ा सा और रख लें, अब नीचे से एकदम ड्राई निकले आपका स्पून तो समझ लीजिए बस पाँच छः मिनट के बाद आप इसको बंद कर दीजिए। तो अभी इसको अभी पाँच मिनट और इसको दम में लगाएंगे, कवर कर देंगे और उसके बाद हम इसको डिश आउट करेंगे। तो दोस्तों ये रेडी है हमारी Biryani, और आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। सेम वही कलर आया है, वही खुशबू है। दुआ में याद रखिए, और Lucknow की और भी बहुत सी रेसिपी मैं आपको आने वाले टाइम में अपलोड करूँगा। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।